लेखक परिचय Vishwanath Tripathi, जन्म सन 1931। विश्वनाथ त्रिपाठी का जन्म बिस्कोहर गांव, जिला बस्ती, सिद्धार्थनगर, उत्तर प्रदेश में हुआ। उनकी प्रारंभिक शिक्षा गांव में हुई। तत्पश्चात बलरामपुर कस्बे में आगे की शिक्षा प्राप्त की। उच्च शिक्षा के लिए वे पहले कानपुर और बाद में वाराणसी गए। उन्होंने पंजाब विश्वविद्यालय, चंडीगढ़ से पीएचडी की उपाधि प्राप्त की। शुरू में उन्होंने दिल्ली विश्वविद्यालय के राजधानी कॉलेज में अध्यापन कार्य किया और फिर दिल्ली विश्वविद्यालय के मुख्य परिसर में अध्यापन कार्य से जुड़े रहे। यहीं से सेवानिवृत्त होकर स्वतंत्र लेखन कर रहे हैं। उनकी रचनाओं में प्रारंभिक अवधि, हिंदी आलोचना, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास, लोकवादी तुलसीदास, मीरा का काव्य, देश के इस दौर के कुछ कहानियां कुछ विचार, प्रमुख आलोचना और इतिहास संबंधी ग्रंथ हैं। पेड़ का हाथ जैसा कह सका प्रमुख कविता संग्रह हैं। उन्होंने आरंभ में आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के साथ अध्यमाण अब्दुल रहमान के अपभ्रंश काव्य संदेश रासक का संपादन किया तथा कविताएं उन्नीस कविताएं 1964, कविताएं 1965 अजीत कुमार के साथ व हिंदी के प्रहरी रामविलास शर्मा अरुण प्रकाश के साथ संपादित की। उनको गोकुल चंद्र शुक्ल आलोचना पुरस्कार, डॉक्टर रामविलास शर्मा सम्मान, सोवियतलैंड नेहरू पुरस्कार, हिंदी अकादमी दिल्ली के साहित्यकार सम्मान आदि से सम्मानित किया गया।